उत्तर प्रदेश वेपारी कल्याव बोड के प्रदेश वौद्र उपाध्यच मनीश गुपता ने रेविवार को सर्केट होस के सभागार में वेपारियों के समस्याओं के सम्द में कहा कि गोरखपूर परदेश का सबसे महतपूर जनपद है और इसे रोजगार का केंदर बनाना है। का कोई मामला परदेश में लंबित पड़ा है तो वो बोर्ड को पत्र लिकर ऑगत कराएं उनकी समस्या का समाधान बोर्ड शेगर ही करेगा। इस समद्ध में गोरखपूर्णी से बात करते हैं उत्तर परदेश व्यपारी का लिनार बोर्ड के उपादेश मनीश गुपता न कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि आपको पता है एक लंबे समय से सबसे महत्पूर्ण जनपत है आजादी के पहले भी और आजादी के बाद भी पूर्वांचल की राजधानी के रूप में जाना जाता है और ऐसी परसिती में सरकार का ये दाइद तो है संगठन का ये दाइद तो है कि सर्वाधिक सुविधाएं यहां के नागरिकों को और पूरे पूर्वांचल को मिले पूरे पूर्वांचल को रोजगार का हब बना पूरी उत्तर प्रदीश के पूरे देश में गय हुए अपने स्रमिक भाई अपने वैपारी बंदू आमनागरिक बड़ी संख्या में पूर्वांचल में वापस लाटे हैं ऐसी प्रसिति में मानी प्रधान मंत्री जी की आत्म निर्भर भारत योजना के तहट भारत को आत्म निर्भर बनाने के लिए और पूरे पूर्वांचल को उस आत्म निर्भर भारत का के में सबसे आगे रखने के लिए मेरा गोरगपुर आगमन हुआ है हमने गोरगपुर के लिए अनेको योजनाएं चिन्नित करी हैं जो मात्र गोरगपुर ही नहीं बलकि पूरे पूर्व पूर्वांचल के नौजवानों को, पूर्वांचल के व्यापारियों को, पूर्वांचल के उद्धमियों को, और पूर्वांचल के आम जन्मानस को, प्रमुख से प्रमुख सुविधायें, जो बड़े बड़े अंतराष्टी महानगरों में होती हैं, जो अंतराष्टी इस तेख जनपत के अंदर चाहिएं, ताकि यहां से परतिभा का पलायन, किसी भी अन राज में, अथिवा किसी अन देश में, किसी भी हालत में न होने पाए, यहां के नौजवानों को यहीं पर रोजगार मिले, और ऐसा रोजगार मिले, कि वो अपने आप में दुनिया में मिस हो हमने पूर्वानचल के विकास के लिए साधान इंडेस्टियां लगाने पर भी 25-35% की स्थूट जारी कर दी है पूर्वानचल में 12 कलेश्टर हमने पास किये हैं जिनमें 70% की स्थूट छूट दी जा रही है जिनकी एक क्लेश्टर की लागत 10 करोण से 15 करोण के मद्ध होती है कम से कम उससे बड़ी इंडिस्टी लगाने पर हमने 30% से 60% तक की विभिन सुविधाई दिया जाने का प्राविधान कर दिया है पूरवांचल के किसी भी जन्पत में अगर फूर प्रोसेसिंग की कोई यूनिट लगाई जाती है चाहे डिबबावन्ध खाने की हो, चाहे कोल्डरिंग की हो, अथवा किसी भी प्रकार के जूस की हो और भी जो फूर्ट प्रोसेसिंग के यूनिट है चिपसे हैं और तमाम चीज़े हैं उनमें जो भी यूनिट लगाई जाएगी उसको 70% का अनुदान दिया जाएगा 10% की एक रुपए यूनिट बिजली सस्थी दी जाएगी इस सारी योजनाओं में और 10 वर्ष तक बिजली का सर्चार्ज पूरी तरह से माफ रहेगा एक Cold Store लगाने पर भी हमने 35% की सब्सिटी पहले वर्ष और दो वर्ष परश्याथ 15% की सब्सिटी दिये जाने का प्राविधान किया है उसको भी 10 वर्ष तक विजली का सर्चार्ज पूरी तरह से माफ रहेगा इसके अत्रिक्त एक और सुविधा उसमें रखी है कि एक रुपे यूनिट विजली पूरी तरह से सस्ती रहेगी दुर्भटना में किसी आपदा में प्राकृतिक आपदा में दैवी आपदा में जीएस्टी में रेजिटर किसी भी व्यापारी को 10 लाख रुपई की सहायता दिये जाने का प्राविधान उत्तर प्रदीश व्यापारी के लाड़ बोर्ड के माध्दम से मैंने कर दिया है और दरके और पैसा उसके जो भी आज स्रित्रों के एकाउनमें ट्रांसफर के जाने के निर्देश दिये गए है एक और मुझे लगता है आवश्यक बात आप लोगों को बताना आवश्यक है पिछले काफी समय से यह कुछ समय से कहें कुछ गलत है मिया प्यापारियों के उदम जो कंभार्यूर्ण कर Of वाअ educators department का और राजिकर ज्म पर भी किसी भी मामले में सलिक्ता पाई जाती है तो तीन महां में होने वाली बोड़ की बैठेक में, रत्कुल प्रविष्टी दी जाएगी और उसको निलंबित भी किया जाएगा किसी भी सूसड उत्मिडन को किसी भी व्यापारी के किसी भी हालत में बर दास्थ नहीं किया जाएगा यह पहला प्राविधान उत्तर प्रदीश में लागू किया गया है इसके अत्रिक्ट अधिकारी विवेक के अधार पर सोसर करते थे और टेस्ट लगा देते थे उस टेक्ट लगाने के उनकी अधिकार को पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया है अब आज की तारीक में फिछले 24 अप्रेल से ही यह सास्ना देश लागू है किसी भी अधिकारी को विवेक के आधार पर टेक्स लेने का अधिकार पूरी तरह से समाफ्ट कर दिया गया है अगर किसी इतकारी ने विवेक के आधार पर किसी भी विवसाई को पर टेक्स लगाया इसकी सिकाथे पूरवांचर के कई यहलों से हम लोगों को प्राप्त हुई थी इसी के नाते ये प्रवास लगा है अगर किसी ने विवेक के उपर टेक्स लगाया तो उस धन्रासी की वसूली उसकी तंखा से करी जाएगी उसके चरित प्रणजिका में प्रत्कूल प्रविष्टी दी जाएगी साथी साथ और भी अनसासना विवावी कारिया है उसके विरुद की जाएगी हमने पूरे प्रदेश में लागू किया है गोरकपूर का टेरा कोटा का बना हुआ गड़ेश लच्मी और दिये माटी से बने हुए दिये के साथ साथ जो डिजाइनर दिये विशेश कर गोरकपूर में और उसके आसपास के इलाकों में बनते थे और गोरकपूर की बाजारों में विखते थे पूरे उत्तर प्रदेश में उसके लिए बाजार मोहिया हो इसके लिए हमने प्रतेग जिला उद्धोग के अंदर पर उनकी प्रतिशनी लगवाई है प्रतेग जिले में होने वाले सारे मेलों में जो भी इस यहां के उत्पादक हैं उनको आने जाने का किराया पूरी तरह से आने जाने का पूरा किराया उनको मिलेगा वहाँ पर उनको जो इस्टाल है वो निसुल पुर्दान किया जाएगा इसके अत्रिक्त हमने गोरकपूर के और पूरवांचल के सभी उद्धोगों के लिए कालीन उद्धोग के लिए, खतकरगा उद्धोग के लिए, दरी उद्धोग के लिए इन सभी के लिए व्यवस्था करी है, एक बड़ा हमने व्यापार मेला आहजित किया है दिल्ली एंसियार छेत में, गाजियाबाद में, जिसमें एक दिन का किराया एक लाक सुरुपई से लेकर के दस लाक रुपई तक होता है, एर कंडिशन हाल में इसमें देश के सभी राज्यों के सरकारी प्रणिधी सामिल होंगे और अपने राज्यों में उप्योग किये जाने वाली वस्तुमों को वो उस से खरीदेंगे, ये उन पर बाधता है उत्तर प्रदेश में हमने सासने देश जारी कर दिया गया है, कि प्रतेख सरकारी विभाग में उत्तर प्रदेश राज्यों से बने हुए, जितने भी उत्पादन है, उनको 25% की खरीद करना अनिवार है उनको अपने मूल बजट के, चाहिए जितना बड़ा राजिका बजट हो, विभाग का चाहिए जितना बड़ा बजट हो, लेकिन 25% की खरीदारी कम से कम उनको प्रदेश में उत्पादत किये हुए वस्तों की करनी ही है उनका बिजली की समस्चा थी, बिजली की समस्चा के लिए उसमें एक नया सासनेदेश जारी किया गया है, इसके अंतरगत अभी तक वो उसका दुर्पियोग होता था, पावरलूम के नाम पर लोग उसकी जो सबसिडी मिलती थी ले करके, उसका वैवसाई गुपियोग करते थे और अपने घरों से कई घरों में कनेक्शन दिया करते थे, इस कारण से कुछ अधिकारियों ने इस पर रिपोर्ट थी, हाई कोड में भी कई रिटे इसके संबंद में हुई भद हुई और अन्य जन पदों को ले करके, इसके बाद एक नया कानून बनाया गया है, इसके अंतरकत इनकी सबसिटी और योगिता कितना विद्दुत वो उनके उत्पादन के लिए ज़रूरत है, जो पिछले छे महीने के अंतरकत उन्होंने जितना इस्तेमाल किया है, उसके आधार पर उनका मानक्ते करने के बाद में, उसका निस्तारान किया जाएगा, इसका सासना झाल